हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज का ये चैप्टर है आप लोग का science chapter number ten, reaching the age of adolescence. Teaching point है आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं हम लोग adolescence and puberty, changes at puberty, secondary sexual characters क्या होते हैं और role of hormones in initiating reproductive humans में। देन हम लोग पढ़ेंगे reproductive phase of life in humans, how is the sex of the baby determined, hormones other than sex hormones, role of hormones in completing the life history of insect and frog, and then last हम लोग पढ़ेंगे रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और इसमें आप लोग को इंट्रोडक्शन दिया गया है। वो इंट्रोडक्शन आप लोग को ये दिया गया है कि in the previous chapter you have learned how animals reproduce. पहले वाले चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ा होगा, यानी चैप्टर नंबर नाइन में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि कैसे एनिमल रिप्रोड्यूस होते हैं। दोस्तों आप लोग को चैप्टर नंबर नाइन का नाम तो याद ही होगा ना, रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, है ना। तो उस चैप्टर में आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा कि एनिमल के रिप्रोडक्शन के बारे में। तो आप लोग को पता होना चाहिए कि एनिमल और ह्यूमन दोनों ही एक सर्टेन एज पे ही अपना रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्शन करते हैं, यानी ह्यूमन का भी एक सर्टेन एज होता है जब वो रिप्रोडक्शन करता है और एनिमल का भी। तो why can human reproduce only after certain age? क्या आपने कभी सोचा है क्यों ऐसा होता है कि जब कोई ह्यूमन होता है वो एक सर्टेन एज के बाद ही रिप्रोड्यूस होता है? तो ये चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले हैं कि changes that take place in the human body, वह चेंजेस जो ह्यूमन बॉडी के अंदर रोल करता है, क्या ह्यूमन बॉडी के अंदर कौन-कौन से चेंजेस होते हैं और पर्सन जो भी आदमी होता है वो कब कैपेबल हो जाता है रिप्रोडक्शन के time. Now chapter number nine, chapter number nine का भी मैंने आप लोग को नाम बताया, रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। तो इस चैप्टर में आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि ह्यूमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, है ना, आप लोगों ने ह्यूमन रिप्रोडक्शन ही, सॉरी ह्यूमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में थोड़ा बहुत तो पढ़ा ही होगा। Here we shall discuss the role that hormones play. यहाँ पे हम लोग ये पढ़ने वाले हैं कि हॉर्मोन्स कौन सा हमारे बॉडी में कौन सा हॉर्मोन्स प्ले करते हैं। तो that changes that make a child grow into adult, जिससे जो भी बच्चा जो होता है वो एक एडल्ट में ग्रो करता है। तो सबसे पहला जो है आप लोग का adolescence and puberty, ten point one adolescence and puberty. तो यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग को दो बच्चे दिखेंगे, एक का नाम है पहेली और एक का नाम है बूझो।
दो बच्चे इस चैप्टर में, एक का नाम पहेली है और एक का नाम बूझो है ना। यहाँ पे बूझो जो है ना वो अपना ट्वेल्थ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है और फिर जब उसने अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर लिया, जब उसके फ्रेंड्स चले गए तो बूझो और पहेली जो है वो बात करने लगे अपने में, और पहेली ने अपने स्कूल के गर्ल्स के बारे में बात की और वो स्टार्टेड लाफिंग, यानी कि वो हंसने लगी। She remarked that many of Boojho school friend whom she met, कि उसने ऐसा बताया कि बूझो के स्कूल के फ्रेंड के साथ जब वो मिली तो had suddenly shot up in height, वो अचानक से उनकी हाइट बढ़ गई है ना। और कुछ लोग तो इसमें से बहुत फनी, बहुत अलग दिख रहे थे। Her mother explain that the boys had grown up, तो उनकी मम्मी ने उनको बताया कि बॉयज़ जो है वो बढ़ रहे होंगे। Grown begin from day one is born. आप लोग तो जानते ही होंगे ना कि जब बच्चा, कोई भी बच्चा जब वो बॉर्न होता है, जब जन्म होता है उसका, तभी से उसका ग्रोथ स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब वो 10-11 साल के ऊपर जाता है तब वो जो एज होता है वो नोटिसेबल होता है, देखने लायक होता है। वह चेंजेस जो हमारे बॉडी पार्ट्स में होने लगते हैं, दे इंडिकेट, वो हमको क्या इंडिकेट करते हैं? वो हमको यह इंडिकेट करते हैं कि हम ज़्यादा समय तक बच्चे नहीं रहेंगे, हम एडल्ट में आ जाएँगे ना। यहाँ पे आप लोग देख ही रहे हो, यहाँ पे बूझो और ये रही पहेली ना। बूझो सोच रहा है कि मैं सोच रहा हूँ, बूझो बोलता है कि मैं सोच रहा हूँ कि कब तक ये जो एडोलिसेंस है कब तक चलता होगा। तो पहेली बोलती है कि इसका कोई पीरियड होगा जो बच्चे और एडल्ट के बीच का टाइम होगा, लेकिन उसका स्पेशल नाम होगा जो एडल्ट और बच्चों के, मतलब चाइल्ड और एडल्ट के बीच का जो टाइम होगा वो टाइम को स्पेशल नाम होगा। तो सही बात है, जो बच्चे भी नहीं रहते हैं और हम एडल्ट भी नहीं हो जाते हैं, यानी उन दोनों के बीच में ही हम रहते हैं, है ना। तो growing up is a natural process. Growth हम खुद से तो नहीं करते हैं ना कि हमको खींच दो हम बढ़ जाएँगे, ऐसा तो नहीं होता है। ग्रोविंग जो है वो एक नेचुरल प्रोसेस है जो हम अपने आप ग्रोथ होते हैं। The period of life when the body undergoes changes leading to reproductive maturity is called adolescence. हमारी जो बॉडी है वो जब हमारे बॉडी के अंदर अलग अलग जब चेंजेस आने लगता है तो उसको हम रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी में जब हम आ जाते हैं, रिप्रोडक्टिव हम करने लगते हैं, रिप्रोडक्शन हमारे में होने लगता है, उसी को हम कहते हैं एडोलिसेंस। ठीक है। The period of life when the body undergoes changes leading to reproductive maturity is called adolescence. याद रखना, आपको एडोलिसेंस की अगर डिफाइन याद रखनी है तो आप इस तरह से कह सकते हो, the period of life when the body undergoes changes leading to reproductive maturity is called adolescence. Adolescence is a stage to achieve reproductive maturity. Adolescence वह स्टेज होता है जब हम रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी पे आ जाते हैं। Adolescence begins around the age of 11 and last up to 18 or 19 years of the age.
एडोलेसेंट टेन इलेवन ईयर्स से स्टार्ट होता है एंड लास्ट अप टू होता है एटीन और नाइनटीन ईयर्स तक। सेवरल चेंजेस, उसमें बहुत सारे चेंजेस आते हैं। लेकिन आप लोगों ने क्या कभी सुना है टीन एजर्स? टीनेजर्स का नाम आप लोगों ने कभी सुना है? नहीं सुना है तो देखो, टीन्स का मतलब होता है thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. ये जो बीच है, जो लास्ट में जो टीन्स लग रहा है ना, बस हम उसी को कहते हैं टीनेजर्स। टीनेजर्स मतलब जो एडोलेसेंस के टाइम पे हो जाते हैं। अभी मैंने आपको बताया कम से कम वो टेन इलेवन के होते हैं और नाइनटीन तक होते हैं, तो इसको हम कहते हैं teenagers. In girls adolescence may begin a year और two earlier in the boys. लेकिन आप लोगों ने कभी सोचा है कि गर्ल्स की जो हाइट होती है ना वो बॉयज़ से जल्दी बढ़ती है, लेकिन बाद में गर्ल्स की जो हाइट है वो थोड़ी देर के स्टॉप हो जाती है और बॉयज़ की हाइट बढ़ने लगती है। Also the period of adolescence varies from person to person. The human body undergoes several changes during the adolescence. और इस समय ह्यूमन के अंदर सेवरल चेंजेस, बहुत सारे चेंजेस आते हैं एडोलेसेंस के समय पे। ये हमको this changes mark the onset of puberty. The most important change which mark puberty is that boys and girls become of the capable of reproduction. Boys और गर्ल्स दोनों ही रिप्रोडक्शन के कैपेबल हो जाते हैं। Puberty and when an adolescent. Puberty and when an adolescent reach reproductive maturity. Paheli and Boojho realized that sudden increase in height and hairy line about the lips in boys were sign of the adolescence. They wanted to know more about the changes of the puberty. अब पहेली और बूझो ये दोनों पबर्टी के बारे में थोड़ा सा और जानना चाहते हैं। आई होप आप लोग भी जानना चाहते होंगे इस बारे में। तो अब आता है हमारे में चेंजेस एट पबर्टी। पबर्टी के टाइम कौन कौन से चेंजेस आते हैं, तो आप लोग को पता होना चाहिए कि पबर्टी के टाइम सडनली हाइट इंक्रीज हो जाती है, वॉइस हमारी जो अलग हो जाती है, मतलब वॉइस में भी थोड़े बहुत चेंजेस आने, बॉडी शेप चेंजेस होने लगते हैं ना। सबसे पहले मैं आप लोग को बताने वाली हूँ हाइट, हाइट का इंक्रीज होना, हाइट बढ़ जाना। The most conspicuous changes during puberty is the sudden increase in height. Best example है कि इस समय हमारी जो हाइट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगती है। At this time the long bone, इस समय हमारे शरीर के जो भी बोन्स है वो लॉन्ग होने लगते हैं, इसलिए पर्सन जो है वो टॉल हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, यहाँ पे आप लोग को एक चार्ट दिया गया है एक्टिविटी करने को, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इसमें आप लोग को ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया, आपको बस इतना बताया गया है कि जब कोई भी बच्चा आठ साल का होता है, अगर वो लड़का है तो उसकी फुल हाइट सेवेंटी टू परसेंट होता है, और अगर वो लड़की है तो उसकी फुल हाइट सेवेंटी सेवन परसेंट होती है।
अगर वो नाइन ईयर्स का है तो सेवेंटी फाइव होता है और गर्ल्स में एटी वन। टेन ईयर्स का सेवेंटी एट परसेंट होता है और गर्ल्स में एटी फोर परसेंट का होता है। अगर वो इलेवन ईयर्स का है तो एटी वन परसेंट बॉयज़ है और eighty eight percent girls full height हो जाती है। जब ट्वेल्व ईयर्स का वो बच्चा होता है तो अगर वो बॉयज़ है तो उसकी हाइट एटी फोर होती है, जबकि गर्ल्स की हाइट नाइन्टी वन परसेंट हो जाती है। थर्टीन ईयर्स का वो बच्चा है तो उसकी हाइट एटी एट परसेंट होती है और गर्ल्स की हाइट जबकि नाइन्टी फाइव परसेंट होती है। फोर्टीन ईयर्स का जब वो बच्चा होता है ना तो नाइन्टी टू परसेंट बॉयज़ की और नाइन्टी एट परसेंट गर्ल्स की। फिफ्टीन ईयर्स पे नाइन्टी फाइव परसेंट बॉयज़ की, नाइन्टी नाइन परसेंट गर्ल्स की। सिक्सटीन ईयर्स पे नाइन्टी एट परसेंट बॉयज़ की और गर्ल्स की ninety nine point five percent. Seventeen years पे नाइन्टी नाइन परसेंट बॉयज़ की और हंड्रेड परसेंट गर्ल्स की और एटीन ईयर्स पे हंड्रेड परसेंट बॉयज़ की और हंड्रेड परसेंट गर्ल्स की, यानी एटीन ईयर्स पे दोनों ही हो जाते हैं, जिनको जितना बढ़ना हो। अगर आपको इसका कैलकुलेशन करना है तो आप इस तरह से अपना निकाल सकते हो। पर प्रेजेंट हाइट, समझ लो आपको किसी की हाइट निकालनी हो तो आप उसका अभी जो उसकी हाइट चल रही है वो आपको ऊपर रखना है और इसकी फुल हाइट कितना, समझ लो वो अभी तेरह साल का जो बच्चा है तो उसकी हाइट कितनी है वो आपको यहाँ लिखना है। और उसके हाइट की जैसे समझ लो वो सिक्सटीन ईयर्स का है तो अगर वो बच्चा है तो नाइन्टी एट परसेंट नीचे रखो, अगर लड़की है तो नाइन्टी नाइन परसेंट फाइव, और इसके बाद उसको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे देखो एग्जाम्पल भी दिया है। मान लो एक बच्चा जो है वो नाइन ईयर्स का है, उसके प्रेजेंट हाइट जो है वो वन ट्वेंटी सेंटीमीटर है। At the end of the growth he period he likely to be, तो वो उसकी जो हाइट है वो सेंटीमीटर है वो वन ट्वेंटी है और सेवेंटी फाइव आपका नीचे आएगा जो चार्ट में दिया है, और मल्टीप्लाई आपको हंड्रेड करना होता है। अगर आप लोग को पता होना चाहिए कि अगर हमको परसेंट हटाना होता है हम मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, ठीक है, तो इससे आपका आंसर आ जाएगा। आप इसको कट कर देना, इसका आंसर वन हंड्रेड सिक्सटी आंसर आएगा। नाउ यहाँ पे आपको सेकंड चार्ट दिया गया है, वो भी चार्ट आप लोग को इसी तरह से दिया गया है। This is no need for पहेली to worry. All part of the body do not grow at the same rate. Body के हर पार्ट सेम रेट पे ग्रो नहीं होते हैं। Sometimes the arms and legs are, sorry यहाँ पे नहीं है, हम लोग यहाँ पे हैं, sorry sorry. Initially girls grow faster than boys, but by about 18 years of age both reach their, mix, their maximum height. The rate of growth in height varies in different individuals. Some of which grow suddenly at puberty and then slow down, while others may grow gradually.
ज़रूरी नहीं होता है ना कि सब एक साथ ग्रो हो, है ना। कोई कोई बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है लेकिन बाद में धीरे ग्रो होता है। कोई कोई पबर्टी के टाइम मतलब शुरुआत में धीरे धीरे ग्रो होता है लेकिन बाद में फास्ट हो जाते हैं। किसी की मीडियम मतलब जिस तरह से ग्रोथ धीरे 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 ग्रोथ होती रहती है। तो इस तरह से पर्सन टू पर्सन, जैसे किसी का फिक्स नहीं होता है कि इसका इसी टाइम पे आया है, ये जल्दी ग्रो हो रहा है तो हम भी जल्दी ग्रो होंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे अब आए हैं, all part of body do not grow at the same rate. Body के हर पार्ट सेम रेट पे ग्रो नहीं होते हैं। Sometimes the arms and legs और hand and feet of adolescent look oversized. कभी कभी हमारे बॉडी के कुछ पार्ट्स जो है वो हमारे शरीर से कुछ ज़्यादा ही बड़े लगने लगते हैं, लेकिन बाद में वो सब नॉर्मल हो ही जाता है। You must have notice that height of the an individual is more and less. आप लोगों ने देखा होगा किसी किसी का हाइट ज़्यादा होती है, किसी किसी का हाइट कम होती है। वो फैमिली मेम्बर पे भी जाता है कि अगर आपके मम्मी पापा ज़्यादा टॉल है तो बच्चा भी थोड़ा जल्दी ज़्यादा टॉल हो जाता है। अगर आपके मम्मी पापा थोड़ा स्मॉल है, छोटे हैं, तो बच्चा भी थोड़ा छोटा होता है। लेकिन ये सिर्फ पेरेंट्स पे ही डिपेंड नहीं करता है। अगर आप राइट काइंड का फूड खाते हैं, सही मात्रा में अगर आप फूड ले रहे हैं, तो हो सकता है आपके पेरेंट्स अगर छोटे हैं तो आपकी हाइट बढ़ सकती है। इस तरह से भी हो सकता है। And other part of body get adequate nourishment for growth. इसलिए ग्रोथ के लिए भी अच्छे से हमको खाना खाना चाहिए। You will find nourish nutritional need of adolescent discuss later in the lesson. बाद में हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि हमको किस, किस तरह का फूड खाना चाहिए। अब इसमें आएगा ही लास्ट पार्ट जो मैंने आपको बताया था, रिप्रोडक्टिव हेल्थ। अब आते हैं इसमें बॉडी शेप। बॉडी शेप किस तरह से चेंजेस होता है, आप लोग को पता होना चाहिए कि बॉयज़ की वेस्ट, सॉरी, बॉयज़ की जो शोल्डर होती है वो ज़्यादा ब्रॉड होती है, मतलब बॉयज़ की शोल्डर ब्रॉडर होती है और गर्ल्स की वेस्ट ब्रॉड होती है। बस इसमें यही आपको बताया गया है। बॉयज़ में उनके शोल्डर ब्रॉडर होती है और उनके मसल्स ग्रो होने लगते हैं, जबकि गर्ल्स में उनकी वेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा वाइडर होती है। ठीक है ना। अब आता है वॉइस चेंजेस। वॉइस चेंजेस आप लोग को पता होना चाहिए, एक लरिंग्स होता है, है ना, याद होगा लरिंग्स, जिसको आप लोग वॉइस बॉक्स कहते हो। ठीक है, कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा किसी किसी के वो, किसी किसी वॉइस की वॉइस जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा भारी हो जाती है। कभी-कभी किसी किसी की क्रैक, मतलब वॉइस जो है वो तो थोड़ा क्रैक आने लगती है। किसी किसी कुछ ज़्यादा ही हॉर्स हो जाती है वॉइस, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। At puberty the voice box और the larynx begin to grow, but develop larger voice boxes. The growing voice boy box in boys can be seen at the producing apart from the throat. आप लोगों ने इस तरह का देखा होगा वॉइस में।
इसमें क्या होता है, इसको हम कहते हैं एडम्स एप्पल, इसको हम कहते हैं एडम्स एप्पल, ठीक है। इस ये सिर्फ बॉयज़ में होती है, गर्ल्स में ये नहीं होता है, ठीक है। और गर्ल्स की वॉइस पिच होती है और उनकी वॉइस पिच होती है और डीप होती है, जबकि बॉयज़ की वॉइस पिच नहीं होती है। In girls the larynx is hardly visible from the outside because of its small size. Generally girls have high pitched voice. Girls के हाई पिच्ड वॉइस होते हैं, जबकि बॉयज़ की डीप वॉइस होती है। Adolescent boys sometimes the muscles of the growing voice box go out of control. कभी कभी तो बॉयज़ के जो वॉइस होती है वो आउट ऑफ कंट्रोल जो है तो बहुत ज़्यादा भारी हो जाती है, इसको हॉर्स मतलब थोड़ा क्रैक भी होने लगता है। अब आता है आपका increased activity of sweat and sebaceous gland. During puberty the secretion of sweat gland and sebaceous gland increase. इस समय पे स्वीट ग्लैंड और सेबेसियस ग्लैंड जो है इंक्रीज होने लगता है, बढ़ने लगता है। Young people get acne and pimples, और बहुत सारे लोगों को एकन और पिंपल्स होने लगते हैं इस समय फेस पे, उनके फेस पे बहुत सारे एकन पिंपल्स होने लगते हैं उनके स्किन पे। अब आता है आप लोग का development of sex organ. Sex organ किस तरह से डेवलप करते हैं, आप लोग एक बार नोटिस करो चैप्टर नंबर 9 का 9.1 और 9.3 का पिक्चर, उसमें आप लोग को बताया जाएगा 9.1 और 9.3। अगर आप लोगों ने चैप्टर नंबर 9 पढ़ा है तो आपको याद होना चाहिए कि 9.1 फिगर में क्या बताया था, याद करो। हाँ, 9.1 फिगर हमको male reproductive organ in humans में बताया था, और 9.3 में क्या बताया था, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में जो ह्यूमन में होते हैं। याद आया कुछ? 9.1 में मेल के बारे में और 9.3 में फीमेल रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्शन के बारे में आप लोग को बताया था। हाँ, तो ये जो सेक्स हार्मोन होते हैं ह्यूमंस के, उसमें आपको बताया है at puberty male sex organ like puberty time में मेल के जो सेक्स हार्मोन होते हैं टेस्टिस और पेनिस जो कम्प्लीटली डेवलप हो जाते हैं। The testis also begin to produce sperm. Testis boys में होते हैं, टेस्टिस प्रोड्यूस करता है स्पर्म, और गर्ल्स में ओवेरिस होता है जो वो भी अपना जो एग होता है बिगिन मैच्योर कर लेता है। Also ovary start releasing mature egg, और ओवेरिस जो है वो रिलीजिंग मैच्योर एग स्टार्ट कर देता है रिलीजिंग, ठीक है। नाउ आता है reaching mental and intellectual and emotional maturity, जिसको हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मैं, जय हिंद, जय भारत।